हमें उम्मीद है कि मान लीजिए इस साल के अंत में या अगले साल के शुरुआत में जब vaccine उपलब्ध होती है, जिसकी आज प्रबल संभावनाएं दिखती हैं, क्योंकि एक vaccine थर्ड फेज़ के एडवांस्ड उसमें है क्लिनिकल ट्रायल्स में, और जो दो वैक्सीन्स हैं वो सेकंड फेज़ के क्लिनिकल ट्रायल्स के एडवांस्ड फेज़ में है। तो ये वैक्सीन्स जैसे हमें उपलब्ध होती हैं तो फिर हम अभी देश भर में लिस्टें तैयार कर रहे हैं <clears throat> कि स्टेट गवर्नमेंट्स को कह रहे हैं कि जैसे प्रायोरिटाइज करना है। मान लीजिए पहले हमारे हेल्थ वर्कर्स हैं, हमारे फ्रंटलाइन जो वर्कर्स हैं, या इसके अलावा जो बुज़ुर्ग लोग हैं जिनको कोमॉर्बिडिटीज़ हैं, या जो भी क्राइटेरिया पहले किसको देना सबसे ज़्यादा आवश्यक है उसके लिए लिस्टें तैयार करना है, सारे देश में vaccine देने की व्यवस्थाएं करना है, कोल्ड चेन की व्यवस्था करना है, vaccine के साथ और जो चीज़ें ज़रूरी होंगी, सिरिंजेस इत्यादि, vaccine को देने वाले लोगों की टीम्स हैं, उन टीम्स की ट्रेनिंग है। तो ये सारे काम अब भारत सरकार जो है इसने बहुत गहराई से, गंभीरता से शुरू किए हैं और इसमें हम सारे स्टेट्स को भी एक ही वेवलेंथ पे लाने की कोशिश कर रहे हैं।